कानपुर को कश्मीर बनाने की प्लानिंग किसकी थी? कानपुर को हिंसा की आग में झोंकने का मास्टरमाइंड कौन है? उस नापाक शख्स का नाम है Hayat Zafar Hashmi. नौ दिनों से चल रही थी कानपुर को कश्मीर बनाने की नापाक साजिश। अब तक छत्तीस गिरफ्तार, एक हजार अज्ञातों पर मुकदमा। जिसने भी किया उपद्रव, एक एक को पकड़ा जाएगा, गैंगस्टर एक्ट लगाया जाएगा, संपत्ति पर बुलडोजर चलाया जाएगा। इस चेहरे को गौर से देख लीजिए, यही वो शख्स है जिसने कानपुर को कश्मीर बनाने की साजिश रची थी। जी, कानपुर हिंसा को लेकर बहुत ही सनसनीखेज और डरा देने वाला खुलासा हुआ है। कानपुर हिंसा कोई मामूली घटनाक्रम नहीं था, बल्कि नौ दिन की पूरी लंबी साजिश थी और कानपुर को कश्मीर बनाने की प्लानिंग थी। लेकिन यूपी में एक ऐसा मुख्यमंत्री है जिसकी वजह से ये बहुत बड़ी साजिश नाकाम हो गई। एक एक कर आपको सारी जानकारी देते हैं। कानपुर के बेकनगंज में हुई हिंसा में अब तक तीन एफ I R दर्ज हो चुकी है। पुलिस कमिश्नर विजय मीणा ने बताया कि अब तक छत्तीस लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, चालीस नामजद और हजार अज्ञात लोगों पर केस दर्ज किया गया है। हिंसा में शामिल लोगों की प्रॉपर्टी पर बुलडोजर चलाया जा सकता है। दरअसल सी एम योगी आदित्यनाथ इस घटना से बहुत गुस्से में हैं और उन्होंने दंगाइयों पर गैंगस्टर एक्ट लगाने और सख्त से सख्त कार्रवाई करने के आदेश दिए हैं। इस हिंसा की असल कहानी आज से ठीक नौ दिन पहले शुरू हुई थी। पूरा घटनाक्रम सिलसिलेवार तरीके से समझिए। नौ दिन पहले यानी छब्बीस मई को एक न्यूज चैनल पर ज्ञानवापी मामले को लेकर डिबेट हो रही थी। इसमें भाजपा नेता नूपुर शर्मा भी मौजूद थी। डिबेट के सवाल पर नूपुर ने पैगंबर मोहम्मद साहब पर एक बयान दे दिया। नूपुर शर्मा के इस बयान पर कई मुस्लिम संगठनों ने नाराजगी जताई। सत्ताईस मई को M M A Johar fans association के अध्यक्ष Hayat Zafar Hashmi ने बाजार बंद का आह्वान किया। नूपुर के बयान पर कानपुर में पोस्टर लगाए। अट्ठाईस मई को हयात की तरफ से तीन जून को जेल भरो आंदोलन का आह्वान किया गया। उनतीस मई को मुस्लिम इलाके के हजारों लोगों ने हयात को अपना समर्थन दे दिया। तीस मई को हयात ने मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ बैठक की। एक जून को हयात ने पांच जून तक बंदी और जेल भरो आंदोलन टाल दिया, लेकिन बाजार में लगे तीन जून के बंदी के पोस्टर नहीं हटाए गए। दो जून को बेकनगंज इलाके में फिर दुकानों को बंद करने की अपील की गई। मस्जिदों में हुई तकरीरों में कहा गया कि वो लोग पैगंबर साहब पर की गई किसी भी टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तीन जून को इलाके में ज्यादातर दुकानें मुस्लिम समुदाय के लोगों की थी जो बंद रखी गई थी, लेकिन यतीम खाना के पास के बाजार में कुछ हिंदू दुकानदारों ने दुकान खोली थी। दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर यतीम खाना के पास की मस्जिद में जुमे की नमाज अदा की गई। ढाई बजे के करीब नमाज के बाद लोग बाहर निकले और सीधे बाजार में खुली हुई दुकानों को जबरदस्ती बंद कराने लगे।
हिंदू दुकानदारों ने दुकानें बंद करने से मना किया तो लोगों के बीच शामिल कुछ अराजक तत्वों ने सबसे पहले चंद्रेश के हाता में घुसकर पथराव शुरू कर दिया, जिसके बाद पूरे इलाके का माहौल बिगड़ गया। इसी बीच भीड़ में शामिल कुछ शरारती तत्वों ने तमंचों से फायर किए। दोपहर तीन बजे तक बाजार से शुरू हुई घटना अब बवाल की शक्ल ले चुकी थी। देखते ही देखते परेड चौराहा पर करीब एक हजार लोग इकट्ठा हो गए। बवाल शुरू होने के बाद स्थितियां तेजी से बेकाबू हुई। पुलिस तंग गलियों में घुसकर कार्रवाई नहीं कर पा रही थी। सकरी गलियों में लोग रुक रुक कर पथराव कर रहे थे। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए करीब बारह थानों की फोर्स मौके पर भेजी गई। करीब पांच घंटे तक चले उपद्रव के बाद स्थिति काबू में आ गई। कानपुर में हुई हिंसा के बाद देर रात सी एम ने गोरखपुर मंदिर से वर्चुअल बैठक की। इसके बाद बेकनगंज थाने में एक हजार चालीस उपद्रवियों के खिलाफ दो एफ I R दर्ज की गई। बवाल के मुख्य आरोपी Hayat Zafar Hashmi समेत चालीस लोगों के नाम दर्ज किए गए हैं, जबकि करीब हजार बवालियों की पहचान की जानी अभी बाकी है। गैंगस्टर की कार्रवाई, संपत्ति पर चलेगा bulldozer. Kanpur police commissioner Vijay Singh Meena ने बताया है कि कानपुर हिंसा के एक एक आरोपी को चिन्हित करके उसके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। आरोपियों पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई हो रही है। इसके साथ ही उनकी संपत्ति पर बुलडोजर चलेगा। शासन को पूरे मामले में रिपोर्ट भेज दी गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Apna Uttar Pradesh.